हेलो गाइस, आज मैं आपके लिए लेकर आई बहुत ही सिंपल एंड टेस्टी रेसिपी, वो है आलू और बींस की सब्जी। गाइस, आप भी बींस की सब्जी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही हेल्थी रहती है, तो आप इसे ज़रूर बनाइएगा। तो देरी ना करते हुए आइए इस सुपर टेस्टी आलू और बींस की सब्जी को बनाना शुरू करते हैं। तो इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर करीब तीन आलू और ढाई सौ ग्राम बींस को कट कर लिया है। एक टमाटर लेंगे हम यहाँ पर। तो सारी सब्जी हमारी कट हो गई हैं। तो यहाँ पर एक फ्राई पैन रखेंगे। फ्राई पैन रखने के बाद में डालेंगे इसमें मस्टर्ड ऑयल। आप कोई भी फूड ऑयल यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। तो जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा, यहाँ पर डालेंगे हम जीरा, और ज़ीरा डालने के बाद डालेंगे थोड़े से हम राई के दाने। और जैसे ही हमारी राई के दाने और जीरा चटकेंगे तो इसके साथ ही हम डाल देंगे यहाँ पर एक काली इलायची, जो एक बड़ी इलायची होती है ना, तो वो डाल देंगे यहाँ पर। और इसके बाद दो तेज़ पत्ते डाल देंगे। और यहाँ पर मैंने कुछ लहसुन को भी कट करके रखा हुआ था, थोड़ा सा लहसुन डाल देंगे। आप चाहो तो यहाँ पर लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हो, बट मैं यहाँ पर लहसुन को कट करके डाल रही हूँ। इसके साथ ही डाल देंगे हम लंबी चॉप की हुई हरी मिर्च। और मैंने यहाँ पर करीब दो मीडियम साइज़ की प्याज को कट करके रखा हुआ था, तो वो डाल देंगे। तो प्याज और हमारे जो मसाले हैं अच्छे से जब इसमें थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा तो यहाँ पर डाल देंगे अपने आलू। यहाँ पर आलू डालने के बाद हमें यहाँ पर करीब इसे तीन से चार मिनट तक ऐसे ही पकाना है। तो हम इसे थोड़ा सा मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद यहाँ पर डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच हल्दी पाउडर और यहाँ पर एक चम्मच डालेंगे हम लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हो। और थोड़ा सा डालेंगे यहाँ पर हींग। अब इनको कर देंगे अच्छे से मिक्स और मिक्स करने के बाद हमें इसे तीन चार मिनट तक ऐसे ही पकाना है ताकि हमारे आलू हल्के से सॉफ्ट हो जाएं। तो तीन चार मिनट हो चुकी हैं, तो यहाँ पर हम ढक्कन हटाएंगे और आलूओं को फिर से मिक्स कर देंगे। और इसके बाद डालेंगे हम अपने कटे हुए बीन्स। और बीन्स डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद इसमें डालेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। और नमक डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि हमारी बीन्स में आलू में नमक अच्छे से मिल जाए। इसके बाद डालेंगे हम एक कटा हुआ टमाटर। तो टमाटर को डालने के बाद हम इसे मिक्स नहीं करेंगे, तो टमाटर पे हम हल्का सा नमक डाल देंगे और नमक डालने के बाद ढक्कन बंद कर देंगे। और इसके बाद हम थोड़ी देर बाद इसको चेक करेंगे। तो थोड़ी देर हो चुकी है, तो यहाँ पर हम सब्जी को एक बार फिर से मिक्स कर देंगे। आप देख सकते हो कि यहाँ पर सब्जी में ना थोड़ा थोड़ा पानी भी दिख रहा है, तो हमारी जो सब्जी है ये पानी अपने आप ही छोड़ देती है। हमने यहाँ पर बिल्कुल भी पानी यूज़ नहीं किया था और हम बिल्कुल ड्राई सब्जी बना रहे हैं यहाँ पर। तो एक बार और हम ढक देंगे। इसी तरीके से हमने एक दो बार बीच में चला दिया था। आप देख सकते हो कि हमारे जो आलू थे वो अच्छे से गल गए हैं, तो आप इस तरीके से देख सकते हो। यहाँ पर हम डाल देंगे अब गलने के बाद में थोड़ी सी कसूरी मेथी, और कसूरी मेथी के बाद डाल देंगे यहाँ पर थोड़े से चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स से थोड़े से दिखने में अच्छे लगते हैं। और यहाँ पर डाल देंगे हम थोड़ा सा हरा धनिया। तो यहाँ पर हमारी सब्जी बिल्कुल बनकर तैयार है। हमें इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और आप देख सकते हो कि हमारी सब्जी कितनी अच्छी लग रही है दिखने में भी, और ये बहुत ही टेस्टी लगती है। आप भी इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
और यहाँ पर अगर आपको लगता है कि सब्ज़ी में थोड़ा सा और पानी सा रह गया है या फिर थोड़ी सी गीली लग रही है आपको सब्ज़ी, तो आप इसे थोड़ी देर और चला सकते हो। तो आप यहाँ पर ढक्कन बंद मत कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर हमारी जो सब्ज़ी है वो गल चुकी है। सिर्फ हमें यहाँ पर पानी को ही सुखाना है, तो हमारी सब्ज़ी बिल्कुल क्रिस्पी सी बनकर तैयार हो जाएगी। तो आप देख सकते हो कि हमारी सब्ज़ी तो अच्छे से बनकर तैयार हो गई है। तो यहाँ पर हम ढक्कन बंद कर देंगे और यहाँ पर गैस भी बंद कर देंगे। तो थोड़ी देर बाद हम अपनी सब्ज़ी को सर्व कर लेंगे। सर्व करने के बाद आप देख सकते हो कि हमारी कितनी अच्छे से सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। आप भी सुपर टेस्टी एंड हेल्दी सब्जी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, यकीन मानिए आपकी भी सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी कैस सब्जी कैसी लगी। तो मिलते हैं ऐसी नई वीडियो में, तब तक के लिए bye, thank you for watching.